नमस्कार, आप देख रहे हैं NITYA NEWS TV. NITYA NEWS TV में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ विनोद कुमार। आपको बता दें, किसान विरोधी काले कानून वापस लेने के बाद किसानों में खुशी का माहौल। आपको बता दें, केंद्र सरकार के द्वारा किसान विरोधी काले कानून को वापस लेने से शेरघाटी प्रखंड क्षेत्रों में किसानों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। शेरघाटी प्रखंड के किसानों ने NITYA NEWS TV संवाददाता मोहम्मद सईद से बातचीत करते हुए कहा कि केंद्र सरकार किसान के प्रति तीन कृषि कानून को लागू किया गया था, जिससे हमारे किसान भाइयों ने मिलकर हक की लड़ाई लड़कर केंद्र सरकार को मजबूर कर दिया और केंद्र सरकार को मजबूरन तीनों कृषि काला कानून को वापस लेना पड़ा। आपको बता दें कि केंद्र सरकार के द्वारा तीन काले कानून लगाया गया था, तब से किसानों ने लगातार सरकार के विरोध में आंदोलन जारी रखा था। गया जिला से मोहम्मद सईद की खास रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NITYA NEWS TV. ढाप चुड़ैया पंचायत में आए हुए हैं शेरघाटी प्रखंड अंतर्गत। आइए जो जानते हैं कि तीन काल, तीन का, काला कानून जो वापस लिया गया देश के प्रधानमंत्री, उसके बारे में क्या कहना है आपको, बताइए।
तीन काले कानून जो वापस लिया गया, ये सरकार की मंशा साफ झलकती है। पांच राज्यों के चुनाव को देखते हुए ऐसा कर सकती है, ऐसा एहसास है हम लोगों को। जबकि इतना लंबा लड़ाई किसानों को लड़ना पड़ा, सरकार को और पहले जागृत होना चाहिए था, ये बहुत देर कर चुकी है और साजिश प्रतीत होता है हम लोगों को।
क्या लंबा क्या मतलब?
एक साल तक के किसान संघर्षशील रहे विभिन्न विभिन्न तरीके से, लगभग 800 किसान इसमें शहीद का दर्जा प्राप्त कर चुके हैं, तब जाके सरकार के पास जू तक रेंगी है। और इसके तहत भी साजिश प्रतीत होता है कि अन्य राज्यों में जो चुनाव है पांच स्टेट में, इसके तहत सिर्फ लेने की ढोंग और ढकोसला की, और किसानों को इसके प्रति सतर्क रहना होगा ताकि पुनः इसका पुनरावृत्ति सरकार न कर पाए और हम लोगों को किसान के न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी दे, तब तक हम लोग को संघर्षशील रहना होगा।
अपना परिचय दीजिए।
मैं रामनिवास यादव, ग्राम पंचायत ढाप चिरैया, जिला किसान संघर्ष संयोजक।
क्या बोलिएगा किसान के बारे में जो बिल वापस लिया गया तीन काला कानून?
ये राज्य में चुनाव है इसीलिए लिया गया है।
हम्म।
हम लोग तो मर ही रहे हैं, ना डीजल का दाम कम है ना कुछ है।
हम्म। हम्म।
और जो अथी जो राज्य में चुनाव है तो इसलिए ले रहे हैं मोदी जी, अपना अथी कर रहे हैं कि चुनाव में जीते। और क्या।
क्या क्या नाम है आपका?
कामेश्वर नोनिया।
कमेश्वर नोनिया। तीन जो काला कानून देश के प्रधानमंत्री वापस लिए हैं किसान का, इसके बारे में क्या कहिएगा आप?
कहेंगे कि जो तेल के कमी है जो बढ़ोतरी जो हुआ है वह अभी कम नहीं हुआ है।
कौन सा तेल?
डीजल और पेट्रोल।
अच्छा डीजल हाँ।
और किसान तो मर रहा है किसान का काल कालेगा कानून जो बना हुआ है सो तो अभी बरकरार है अभी तो ख़त्म नहीं हुआ है। बस यही कहना है और क्या कहना
क्या नाम है आपका?
है। रामदेव यादव।